देखा जोनी, चाह तुम उससे दूर फेख सकते हो पता है? क्यों नहीं? बोल क्या देगा अगर मैने से फेख दिया दो? अबे जाना, कुछ भी हाँ बोल देते हो. तुमने पूरी जिंदेगी भी कोशिश कर ली ना? तब ही तुम उससे आगे नहीं पहुँच पाओगे. जोनी, दिखा दे इस बंडी के बच्चे को अपना दम. अच्छी कोशिश थी. अगर तुछ में इतना इतम है, तो अपने चैंपियन डैनी का हेरा कर दिखाओ. कोई इंड्रेस थी यह भाई, मुझे एक क्यूब मिला है ना, मुझे इसमें जादा मजा आ रहा है. लगता है डैनी में पहली हार मान ली. ओ बंटी भाई, जिस बारे में तुम बात कर रहे हो ना, इसमें दिमाग लगता है. तुम्हारे बस की बात तो है दी. अच्छा, तो जुम्हें इतना ही दिमाग है, तो इसे सॉल्फ करके क्यों नहीं दिखाता है? दिखाऊँगा है ना, जब कोई मुझे चैलेंज करता है ना, मेरा दिमाग और तेस्ट चलता है. ना एकॉट, वो भी तर आदमी तो मर जाएगा? किसको तेहरनाता है क्या? मैं, मैं किसी को मंदेद के लिए मुलाता हूँ. अब कोई फाइदा नहीं है, तब तक वो दुख जाएगा. Danny, Danny, Danny! Danny, Danny! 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 Danny कि एफन दो जो टूह कर मिदोरिक टूल यह भाज मेंग Reeve स्वान लाजा लाज लाज cinco दो इहाल कि और जो पुदकर बंगा है। कि भाप शब है पुब जो डिस मेऩ करपते हैं वीज रेत बड़ है से अंचे औागंध और रागंट मैं वहार कि अपरना ईचाहा थार थागंधना него कर दोटें दोनி superiority दोनि दोनी दोन 비ंग डप्टे दोन ओख किम झालोाईार, वर देरा में ह objetos, कि एद से जो vert3 कि एफ आप को उतकी में, हमेख मिवकराई पाइए आपक हुड़ागा अजध मान गया तुझे डैनी आज तो तुने बहुत भादुरी का काम किया और मैं तो पहले ही गाता हमारा डैनी तो चाम्पियन है चाम्पियन वाखे डैनी तुमने आज एक इंसान की चान बचा ले शाबाज डैनी डैनी रुझा डैनी डैनी रुझा डैनी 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 देखो इस लड़के को किसी बात के परवा नहीं है इसको अरी कौन समझाएगा इसको कि मरूबैंग उलारे चाम्पियन गर्षब एए-ए-ए-ए पस adequately कुमने वाफ' एए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-ए-दे कि कि ओ была olur प्रड़ के लिए कर दूदू है कि अगा रहा प्रश बन्पटे प्रा कि लो शूपे जञाने प्रा बारे लुदू है अगा कि नगास्ट भी जशी हैं तो मिलने भीज़ कि अारणी पैसे कि अगास्स कि आलिए डांगा उग से विए फूप अ ईतनों सेठी प्रा कि झाल झाल यह तो मर चुकी है तो फिर से दामे का दोना पड़ गया तो में से संभालो मैं आम्बिलेंज को बलाता हूँ अलो जी मुझे रूरिया ब्रिज के पास एक आम्बिलेंज चाहिए अभी जी इस हीरिश सर वो गल्ती मेरी थी गाड़ी चलाते चलाते मेरी आख लग गए और गाड़ी ब्रिज के नीचे किर गए तो डैनी ने मेरी जान बचा ली अगर डैनी ठीक वक पे नहीं आता ना तो श्याद आज मेरी जिंदगी का आखरी दिन होता वाकई डैनी तुमने बहुत मादूरी का काम किया है वो भी सर तमे की तकलिक होने के बाद यही तो मैं इसको समझा रहा था इसे अपनी बिल्कुल परवाई नहीं है आप सर मेरा नाम सिद्धारत है जिस स्कूल में डानी बढ़ता है मैं उस संस्ता को चलाता हूँ और मैं ही उसका मालेक हूँ और हमें अच्छे काम करने की सीख भी अमारे सिद्धात सर देते हैं गुड चलो बच्छे लोग अपना अपने खायाल रखना है गुड़ बॉई आशचिन उच्छ पता चला लाफ से यह देखे सिर किसी धारदार हतियार से कला काटा इसका और मारने के बाद पानी में फैंक दिया रहा है सर लगता है मरने से पहले इसकी खुणी के साथ हाता पाई हुई यह देखे इसकी हातों फर खरोचों की निशान है और सर, इसकी बोड़ी तेक के लगता है कि काफी समय पहले पानी में फेका था इसे फिर तो खूनी के उंगलियों के निशान या डेने का मिलना तो ज़रा मश्किल ही लग रहा है हाँ इस है कौन ये? कि इसके बोड़ी पर से कोई आइडेन्टिफिकेशन कोई पहचान मिली? नहीं सर, इसके पास से कोई पहचान ने मिली सर कपड़ों से तो अच्छे गर के लग रहे है सर, ये तो इस कार अक्सिडेंट की वज़े से हम इस लाश के बारे में पता चला वरना ये गुणा तो पानी में डूब करें रह जाता आओ और अगर गुनेगार का पता लगाना है तो पहले हमें ये पता लगाना पड़ेगा कि ये लाश, ये लड़की है कौँ अभी जी, तारिखा जी अरे इतनी कमजोर में ज़र आ रही है आप क्या वाद है, टाइटिंग कर रही है अरे, नहीं, नहीं, वो क्या है ना, थोड़ा सा बुखार आ गया था बुखार? आप बुखार होने के बाद ने काम पे आई है इतनी बेरैमी हो रही है इंके साथ अरे, ऐसी बात नहीं है, वो तुम्हें खुदी घर पे आराम नहीं करना चाहती थी अच्छा, अच्छा इसे कहते हैं काम की प्रतीज समर्पन सम्मान कमिट्मेंट हो गया आपका सानु भूती पर, या कुछ बाकी है हाँ, हाँ तो काम की बात कर ले? काम की बात कर लाँ से? केस की बात कर रहा हूं मैं भाई साब? हाँ, केस की बात, जी क्या क्या कहना चाहते हैं केस के बारे में आप? यह देखो इसके गले पर यह जो गाव है, इससे साब पता चलता है कि इसकी मौत किसी धारदार हतियाँ से गला कार्टी के वज़े से होगी सर कितना समय हुआ होकर इसकी मौत को? 35 से 40 गंटे 35 से 40 गंटे? मतलब... करीब दो रात पहले? 35 से 40 गंटे का क्या मतलब होता? अरे लेकिन कुछ ऐसा मिल जाए जिससे इसकी पहचान हो तो केस आगे बढ़े अब मैं आपकी एक मदद कर सकती हूँ अब बताएए ये लड़की स्केन अलरजी की दवायां लेती थी अब लेकिन इससे इसकी पहचान नहीं होने वाली कुछ और? कुछ और के लिए इधर देखना पड़े अब इधर नहीं? इधर इधर इस लड़की की पहचान का एक रास्ता इसके हाथ पर है ये निशान? ये निशान ये मगन? निशान पाता लगेगा थोड़ा भंग तो ठीक है? हाँ इससे ही इसकी पहचान हो जाए तो हमारा काम तो बनी जाएगा हाँ सर हमने इसका DNA और उंगलियों के निशान अपने डेटाबेस से मैच करने की कोशिश के थी लेकिन कुछ पता नहीं चल्या सर और पिच्छल अफिये की मिसिंग परसन रिपोर्ट मैं भी देखा था किसी ने इनकी रिपोर्ट मैं लिखाई अज़े बात है सर दो दिन होगा और किसी ने कुई रिपोर्ट दाज ने कर रहा है वो सकता ये लडोगी शहर से बाहर की हो तो यह तो यह शहर में अकेली रहती हो? अबजीद, यह देखो, रास्ता साफ. आर यू? यह निशान यहां हाथ पर, ऐसे निशान तो वो नाइट क्लब और डिस्को डिस्को वाले लगाते हैं, ना? अहां, सर. यह हार यू नाम से कोई नाइट क्लब है क्या? अहां, सर. रॉक यूनियन नाइम का नाइट क्लब है यहांपर. रॉक यूनियन? चला, वहाँ चल के देखते हैं, शायद कुछ पता चले. रॉबिन किचन में काओ, थोड़ा जल्दी जल्दी यहाँ चलाएं. अभी थोड़ी देख में कस्टमर से भंज जाएगी यह जगा. जी, सर. आई, आई, सर. How can I help you? CID से हम लोग. आप से कुछ पुछ पुछ ताश करनी थी. CID? क्या मंदा कर्सत कुन सर्म में आपी? इस वारुद को पैचानते? चाहे दो दिन पहले यहाँ आई थी. जी, यह में सुनाक्षी है. क्या हुआ है इने सर? सुनाक्षी? अक्सर आती थी क्या है यहाँ पर? जी सर, अपने दोस्तों के साथ. अब वो आदी उनकी दोस्त. यहाँ है. सच में है. ओ गॉड. येस. साही का. स्क्यूज मी. हम आपकी दोस्तों सुनाक्षी के बार में पूछताच करने आए. आपको कैसे पता कि हम सुनाक्षी के दोस्त हैं? हम लोग CIDC. क्या? क्या? सब ठीक तो है ना? आक्चिली सुनाक्षी से कल्षे हमारी बात नहीं हो पाई. उसका खुण हो गए. क्या? खुण? खुण? सुनाक्षी का? कैसे? दो दिन पहले तम साथ में ही पार्टी कर रहे थे. कब से जानते हैं आप सुनाक्षी को? सर्थ कई सालों से? काभी पुराने दोस्ती आप लोंगे. अच्छा ये बताइए, क्या आप लोगों को कभी ऐसा लगा कि सुनाक्षी किसी से परेशान थी? या उसे कोई मारना चाहता हो? ये सब तो हम नहीं जानते, पर सुनाक्षी तो बहुत खुछ थे अपने जिन्दगी और अपने काम से. क्या काम करती थी सुनाक्षी? सर, वो पुना में अपना एक स्पा सलोन चलाती थी. तेखे, कभी-कभी ऐसा होता है कि आदमी की कामयाभी से दूसरे लोग जलने लगते हैं, दुश्मन बन जाते हैं. कोई, कोई ऐसा तो नहीं था? कभी बताया हो सुनाक्षी ने इसके बारे में. नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं थी. और वो अपने नीजी जिन्दगी के बारे में कभी कोई बात नहीं करती थी. ठीक है, दो दिन पहले जब आप लोग मिले थे तो क्या हुआ था? सर, उस राद भी हम किटे पार्टी कर रहे थे, पर एहरानी के बात ये थी, जो सुनाक्षी किसी को पार्टी छोड़कर जारी नहीं दीती थी, वो उस राद खुद पार्टी छोड़कर चली गी. आप लोगों ने पूछा ने उससे? पूछा था, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया. कितने, कितने बज़े गई थी वो? यही कोई साड़े बारा बज़े के करी. एई, सुनो, किदर आप? जी सर. दो दिन पहले जब यहाँ पार्टी चल रही थी तुम थे यहाँ पे? हाँ, सर. मैंने इन लोगों सर्विस दी थी. अच्छा, फिर तो तुमने सुनाक्षी को भी देखा होगा? हाँ, सर. मैंने यहाँ देखा था. बाहर लॉन में फोन पर किसी से बात कर रही थी. तब भी कह रही थी कि इतना जरूरी था, तो हमसे मिलने पार्टी में क्यों नहीं आया? और फिर वो चली गई. रागव? तुम जानते हो किसी रागव को? नहीं, सर. ठीक है. आप लोग किसी रागव को जानती हैं क्या? रागव? रागव? नहीं. सौरी, सर. ऐसी किसी आदमी को हम नहीं जानते हैं. ठीक है, बुविक. सौनाक्षी का कॉल रिकॉर्ड निकालो. पाता चलेगा कौन है यह रागव, क्यों परिशान थी इससे मिलने के लिए? सर, लगता है पत्रकार जी ख़बर से उप गए. इसलिए पेपर उठा के भार पिख दिया. पेखा नहीं है. दो दिन से उठाया नहीं है इसने. दो दिन से? सर, कहीं इस रागव को कुछ होतो नहीं गया? देखो, कुछ मिलता है क्या? सर, रागव भर पे नहीं है. वैम, लेकिन जब भी गया यहां से काफी परशान और जल्दी में था. चाय तक नहीं पी गया. सर, इस सुनाक्षी के कुन में रागव काया तो नहीं? मार कर चपकिया किसी बिल में? हो सकता है. उसके आफ़े से फोन करो, देखो किया पता चलता है. सर. सर! सर, यह बहुत ही इंपोर्टेड और महेंगी गड़िया है, सर. इंपोर्टेड गड़िया? अरके अंदर दो-दो LED टीवी? इंपोर्टेड गड़िया? यह कहां से आए इसके पास? अरे नहीं है, यह सारी चीज़ें इमानबारी से नहीं कमाई गई है. सर, लगता है किसी गायर कानोनी काम से जुड़ा हुआ है. सर, रागव दो दिन से ओफिस लिन है. उसके ओफिस वाले ने उसे कॉंटाक करने की कोशिश के लेकिन वो फोन में उठा रहा है. सर, इसका मतलब वो फरार हो गए है. इसके ओफिस से सुनाक्षी के बारे में कुछ पता चला है? सर, मैंने रागव के साथ काम करने वाले उसके एक दोस्स से बात की. वो सुनाक्षी नम के नड़की के बारे में कुछ भी नहीं जानता. शर ॐ। जैसे आप कि दोनों एक दूसरे को जानते हैं लेकिन दोनो के दोस्त इनके वारे में नहीं जानते हैं सर यह देखी हूँ सर यह लिपस्टेक है कलरूर यह सब तो लडकिया है इस्तेमार करते हैं यह इसके पास क्या कर रहा है सर। प्रागर्व की तो शादी भी नहीं हुए। मतलब कोई लड़की है इसकी जिंदगी में। कौन लड़की। एक काम करो। इसके फोन की आखरी लोकेशन पता करो। देखते हैं कहां चपके बैटा है। वो खंटे हो गया सार इन लोगों को नदी चानते हुए। पता ही नहीं चल रहा है। वही तो, कया कहा ये, रागव। सार, रागव का मोबाईल जहां ट्रेट्स हुआ था। उसके आसपास का दो किलोमेटर का इलागा चान मारा सारी। लेकिन कहीं कुछ पता नहीं ले। सार, मैंने पास के गावं में उसकी फोटो भी दिखाई। और पूछ ताज भी की। लेकिन किसी को उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है। अरे लेकिन फोन तो यहीं पे लोकेट वा था। तो गायब कहा हो गया। एक लाश मिली है। संबल गए। यह तो रागों में साथ। यह देखो अभी जी एत। रागों का भी गला काण दिया है। इनके हाथ भी वैसे ही आता पाई के निशान है। फिल्कुल वैसे ही मारा है यह से सोनाक्षी को। सर, कहीं है किसी सीरियल किलर का काम तो नहीं? जो एक ही तरीके से खुन कर रहा है। सीरियल किलर तो नहीं लगता है श्रया। सीरियल किलर अपने खुन को चपाते नहीं है। बल्कि अपने शिकार का दिखावा करते है। ताकि लोगों में डर पैदा हो सके। सर, तो क्या रागाव और सोनाक्षी से कोई नीजी दुश्मन ही निकाल रहा है। अभिजित, दूसरे शहर में एक औरत स्पा चलाती है, उसका नाम है सोनाक्षी। पर यहां पर हमें लाश मिलती है एक पत्रकार की रागव की दोनों के खून एक ही तरीके से होते हैं। पर ऐसी क्या बात है इन दोनों में जो खूनी इनका दुश्मन बन गया। सर, रागव के लाश की फॉरेंसिक रिपोर्ट। डिवियेटर सेप्टम, नाग की एक नली सिखुड गई थी, इसलिए सांस लेने में तकलिफ होती थी। सर, हम सोच रहे थे कि सुनाक्षी की मौत में रागव का हाथ है, मगर इसका भी खून हो गया। हां। सर, इसकी मौत हुई अट्रा से बीज गंडे पहले, सुनाक्षी के मरने के एक दिन बाद, याने कल। सर, पिछले दो महिने में रागव के बैंक अकाउंट में लाग और रुपर जमा किये गए, सर। इतने सारे पैसे इसके अकॉन में कहां से आ है। गलत काम कर रहा होगा वो, गलत काम। ठीक है, सुनाक्षी और रागव के कॉल रेकॉर्ड्स क्या कहते हैं। दोनों के कॉल रेकॉर्ड्स के मुताबिक, पिछले तीन महिने से ही इनकी आपस में बाच्ची चल रही थी। उससे पहले नहीं। अच्छा, ठीक है, थैंक्स। साथ, रागव के कासे जो ये फटी फोटो में ली थी हमें। इसमें स्लड़की का बता लग गया है। रश्मी नाम है इसका। सर कहीं ये रश्मी तो नहीं जो रागव के घर में रह ली थी। इन दोनों के बीच में किसी बात को लेके संबन बिगड़ गया होंगे और उसे में आके रागव ने फोटो फाड़के दश्मे में फिक देए। हो सकता है या। हो सकता है और ये सब इस सोनाक्षी की वज़े से ही को आओगा। और शायद इसी लिए रश्मी ने इन दोनों को रागव और सोनाक्षी को अपने रास्ते से हठा दिया। इस रश्मी से मिलना पड़ेगा। मुझे अच्छा नहीं लग रहा है यांपर। कब निकलूंगा मैं। दवाईयां, इंजेक्शन। मैं भीमार थोड़ी न हूँ। यह क्या हो रहा है। लाइट। लाइट। यहांपर चिप कैसे आई। मुझे C.I.D. अंकल को बताना होगा इस चिप के बारे में। रश्मी हाँ? देखो रश्मी हमनुप C.I.D. से C.I.D.? जी हाँ, और तुम्हारे साथ रागो के बारे में कुछ बात करनी है। मुझे रागव के बारे में कोई बात नहीं करनी है। देखे रश्मी जी रागो का खून हो गया है। क्या? रागव का खून हो गया है? किसने मारा सेर उसको? पता चल जाएगा। लेकिन पहले ये बताओ तुमारा और रागो का रिष्टा तूट क्यों गया? सर प्यार के रिष्टे तो बंते बिगडते रहते हैं। इससे प्यार में कोई कमी नहीं आती। अच्छा चलो ठीक है। पर रागो के पास अच्छा नक से इतना सारा पैसा कहां से आया। इस बात से मुझे भी बहुत हरानी होती थी सर। वो मुझे अच्छानक से बहुत महंगे-महंगे गिफ्ट्स देने लगा। मैं उससे पूछती मगर वो मुझे कोई जवाब नहीं देता था। और वो कुछ दिनों से बहुत भटका-भटका से रहने लगा। बटका-बटका से लगता था मतलब। सर। अच्छानक से उसका मूर बहुत बदल जाता था। एक पल था वो बिलकुल उदास हो जाता था। और दूसरे ही पल वो उसको पाटी करने का बहुत मन करने लगता था। और फिर ये डिवीट एक्सेप्टम लगता है लख लगी थी उसे द्रग्स की. और हाँ सर, वो रात में अचानक ये पता ने कहां चला जाता था, और दूसरे दिन शाम में वापस आता था, मैं उसे पूछ थी कि तुम कहां गए थे, वो कोई जवाब नहीं देता था. ये सुनाक्षी दाम की लड़की को जानती हैं आप? नहीं सर, मैं किसी सुनाक्षी को नहीं जानती, पर हाँ, वो घंटों किसी औरत से बहुत बाते करता था. कौन? कौन औरत? मुझे नहीं पता, सर. हाँ, चार दिन पहले उसने उसी औरत से करीब ग्यारा साड़ी ग्यारा बजे बात की थी, कि करीबन एक घंटे तक, और उसी राथ हमारी आखरी लड़ाई हुई. रड़ी, चेक करो, रागो के फुन्डे को चेक करो, देखो, तेर रागो एक घंटे तक हो किसके साथ बात कर रहा था. सर, नंबर है, वन वन जीरो सेवन एट नैन जीरो नाइन जीरो नाइन नाइन पता लगाओ किसका नंबर है ये. हलो, C.I.D.? हाँ, मैं दैनी बोल रहा हूँ, हॉस्पिटल से. दैनी, क्या बात है? सर, मुझे लेक के किनारी एक रूबिक्स क्यूब मिला था. और जब मैं उस क्यूब से खेल रहा था, तभी अचानक से वो खुल गया. क्या? खुल गया? जी, सर. और उसके अंदर से मुझे एक चिप भी मिला. क्ये, सची. सर, मैं फोन रखता हूँ, कोई आ रहा है. अरे, क्या कर रही है अब? मैं रूम की साफसफाई कर रही हूँ. पर आप हो कॉन? मैंने तो आपको पहले कभी देखा नहीं? हाँ, मैं नहीं आई हूँ. हुमारे पॉकेट में क्या है? अच्छा ये, इससे तो मैं खेलता हूँ. तुम्हें पता नहीं है, बॉर्ड में कुछ भी खेलना अलाओड नहीं है. लाओ, ये मुझे दे दू. नहीं, ये मुझे CID को देना है. चिलाना मत. चुपचाप ये क्यूब मेरे हाथ में दो. मैंने कहा क्यूब मेरे हाथ में दो. वर्ना? लाओ. वर्ना मत. चाहप लाओ. वर्ना मत. चाहे लाँ नहीं हैं। डिरे लाँ रहे पर शोड़ाएं। लगड़ ऑने लोगगां। लगज़ज़। कोईडिए! कि हाँ राँ की अचलती उना! लगज़ लगज़िया? लगज़ हमाँ! एफ उब एफ वा उवी एफ वाल मुझे पटाजे तुम इसी कमरे में छुपे हुए हो चुपचाओ, मेरे सामने आओ देखो… मैं तुम से बादा करती हूँ मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पोचाओंगी अगर तुम सामने नहीं आये तुम्हें क्यूब तो ले ही लोंगी तुम्हें भी यही मार डालूगी शाबाज अब अच्छे बच्चों की तरह क्यूब ला कर इस स्ट्रेचर पे रख दो अब तुम नहीं बचोगे पर आपने तो बोला कि आप क्यूब लेकर मुझे छोड़ दोगे तुम्हें छोड़ दूगी ताकि तुम सी आईडी के पास जा कर सब कुछ बता दो इतनी बेवकूफ नहीं हूं मैं प्लीज मुझे मत मारो दनी दनी C.I.D. अंकिल इसको यहां मारा तो C.I.D. को पता चल जाएगा दनी दनी उसे कैसे एक बच्चा रूम से गायब हो गयर आप लोगो पता ने सर टनी हॉस्पिटल में होगा बार नहीं गया होगा सर बाहर बहुत सेक्यूरिटी है ऐसे कोई भी ली जा सकता है सर शर वो नस नस वो क्लो सर वो नस को पकड़िये सर वो क्लो सर सर इसे तो चोट लगी है सर डॉक्टर को बलाते है नहीं मैम चलेगा मैं फुटबॉल केलता हूँ इससे जादा चोट लगते है मुझे एरभी सर प्रीज डॉक्टर को बलाईए जी सर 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 अम खाम खाम भागे जा रहे है उसकी शकल तो अमने देखी नहीं तो तो डूनें कि कैसे मैयूर हम लोग C.I.D. से है हम लोग चोड की शकल देखके पचान लगते कि वो चोड है यह तो खुणी है चलो सर वहां देखने है सर सर वहां चलो वो नर सर रूब्रिक्स क्लूब लेके गई किया जी सर सलो कोई नहीं हम सही समय पर पॉच गया तुम बच गया और सर चिप भी बच गया तुम जितने बहादूर हो उसे कई ज्यादा होशार भी हो एकदम सही बोला सौर सब ही मुझे यह कहते है हाहा हे रुचा क्या हुआ सौरी हमें लगा के कोई मुझेम है उसके पीचे बागा मुझेम दिख रही आपको और सुनों यह हॉस्पिटल है यह भागना एलाओ नहीं है गो स्लोली, okay? I'm sorry I'm really sorry आप जाइए सौरी सा तक तो वह भागे ही होगी ब्योरो चले यह दर्वाजा क्यों नहीं खुल रही है? सुचिन अपनी कारा मत दिखा क्यों krijgen Jiang क्यों हिए इसे सकता क्या खूँ क्यां अक शो भूँ पुल साथ माय कोँ यह तो आईश्वरी हाँ यह जुप इस मनाक्षी की किटी पाटी वाली फ्रिंड है इसका भी गला काटके पार रहा है इसे हां सच दिंड जखम ताजर है लगता है कुछ दिर पहले ही मारा इस है फ़ड़ी, जल्दी से बाहर जाओ, अस-फ़स पुछ ताज करो देखो शाहिद किसी ने किसी को जाके वे देखा होगा यहां से जाओ, चल्दी सर्व, पहले यह सोनाक्षी, फिर रागाओ और अब यह एश्वर्या सचिन, यह सारे दोस हम से कुछ चुपा रहे है, कुछ चुपा रहे हैं यह लोग हाँ सर, यह एश्वर्या भी हम से रागों को जानने की बाद चिपा रही थी जबकि यह आपस में दोनों फोन पे लगातार भाते करते थे वहीं तो, जूट क्यों बोल रहे थी हम से यह, क्यों जूर बोल रहे थी नए, ने, ने, कुछ ना कुछ तो गडबढ जरूर है, कुछ ना कुछ तो गडबढ है आज सचिन, चिप से क्या बता चला है? सर, चिप का पासवर्ड अब तक नहीं मिल पाए है, सर एक काम करो, पाचो दोस्तों के इनिशल्स की गॉंबिनिशन करके देखो सुनाक्षी के बचे वे तीन दोस्तों के बारे में कुछ पता चले? हाँ सर, मीत आली, रानी और तरश्या ये तीनों अचाना गायब होगा ऐसा सर कही ऐसा तो नहीं कि इने खुनी ने गायब किया तो सकता है सर, चीप खुल गया सर जल्दी बताओ सर इस लिस्स में तो इस शहर के बड़े बड़े लों के नाम है हाँ इंडस्ट्रियलिस्ट है, एक्टर्ज है, मॉडल्ज भी है और ये देखो उनके नाम के बगल में मात्रा भी लिखी है, पैसे भी लिखी है तो आगे बताओ सर, ये तो अलग-अलग किसम के ड्रग्स के नाम है लगता ये पांचों लोग इस किटी पार्डी के आड में ड्रग्स का धंदा करते थे देख, पता चल गया रागो और सोनक्षी के संबन्द का क्या संबन्द हो सकता है सर रागो को इन सारे लोगों के ड्रग्स के धंदे के बारे में पता चल गया होगा बस उसका मूँ बंद रखने के लिए रागो को ये पैसे देते होंगे लेकिन सर, रागो का इस गैर कानूनी काम के बारी में ख़बर केसे दियो गी उनका कोई दुश्मन, जिसने ये राज रागो को बता दिया लेकिन सर, इनकी जान के पीछे कौन पडागा? जिसने रागो को भी मार डाला? वही दुश्मन, फ्रेडी, वही दुश्मन उनसे कुछ बता चले हाँ ये छट्टी नर्की कौन है सर शहाद ये भी उनकी दोस्त होगी सर ये तो काया है पैश्वरे के मुबाइल फोन में इसकी फोटो और नमबर दो न थे काया लेकिन सर हाल की पार्टीज की फोटो में ये काया दिखनी रही है वही तो मतलब पिछले तीन महिनों से ये काया गायब है काया इसका पता लगाना पड़ेगा इस काया का जी कही हम लोग C.I.D. से काया से मिलना है जी आयो आयो ये है मेरी पोती काया ये है मेरी पोती काया ये ये कैसे हुआ ये सब अक्सर ऑफिस से लेट आया करती थी ठीक तीन महीने पहले ऑफिस के बार टैक्सी के लिए वेट कर रही थी एक जोर आया जोर आया जोर कुमारा और परस्चिन के भाग गया मैम संभाली अपने आपको आयो, बैठे जोर ना जोर कुमारा सर सर तीन महीने पहले राघव पहली बार सोनाक्षी के ग्रूप के संपर्क में आया और तीन महीने पहले काया का खून हो गया हम यह कोई संयोग नहीं है साजिश थी काया को रास्ते से अठाने की जोर परस चुराने के लिए चाको मारे गया परस चुराना सिर्फ एक दिखावा था पुलिस को गुम्राह करने के लिए सर कहीं ऐसा तो नहीं कि काया नहीं राघव को स्कुर्टी ग्रूप के ड्रग डिलिंग की जानकारी थी यह लेकिन काया तो खुद इस ड्रग राकेट का हिस्सा थी फिर वो राघव जैसे क्राइम रिपोर्टर को अपनी ग्रूप के बारे में क्यों बताएगी वो सकता है वो इस दलदर से निकलना चाहती हो कुरूप छोड़ना चाहती हो उस नरागव को इसके बारे में बताया और नरागव पल्टी मार गया खुद इन लोगों को ब्लैकमेल करने लगा और शायद यही बज़े हो काया के खुन की सर कौन हो सकता है खुन कुरूप में से कोई भी हो सकता है कोई भी काया का कोई बहुत करीबी सर काया का यह एलबम देखिया ओ यह देखा यह देखा यह वो करीबी इससे पहले ग्रुप की बाकी लड़कियों को नुक्सान पहुँचा है सरोक ना होगा मुझे तो अभी भी बहुत डर लग रहा है दरने की कोई बात नहीं है वो कुछ नहीं भिगड़ पाएगा हमारा मेरे अंकल के घर पे कोई आदमी तो क्या कोई परिंदा भी पर नहीं मा सकता दरने की कोई बात नहीं है आज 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 प्लीजव खोड़ तो हम लोगोने कुछ नहीं किया फिलीज आज़ अमें छोड़ तो हम लोगोने कुछ नहीं किया जो तुमने किया है उसकी सदा तुमे तुमे इस जनम में क्या अगले साथ जनब दख्चकानी पड़ेगी अब सजा तुम नहीं सजा कानून देगा तुमें भी और इन लड़कियों को भी एए आई नहीं लेगा आईए से भी सर आईए मैं जानता था कि आप मुझते पहुंची जाएंगे लेकिन सजा आप नहीं देंगे मैं दूँगा क्युक्कि मैं पूरी तयारी के साथ आया हूँ यह देखिये देखो नाई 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 एसीपी साब आगे मत बढ़ियेगा वरना इस रिमोर्ट का बटन दभाकर यह बॉड़ दूँगा मैं तो मरूँगा ही साथ में तुम तीनों को लेकर मरूँगा मैं और हाँ फिर से गोली चलाने की कोशिश मत करियेगा अगर यह रिमोर्ट मेरे हाथ से गिरा तो बॉम आटोमाटिकल फूट जाएगा लेकिन क्यों कर रहे हो तुम यह सब क्यूंकि चुकि इनोंने मेरी काया को मारा अब अगर काया भी तो ऐसे धंदे में थी ड्रच्स के यह हो का न सर, सर कलती हर एक से होती है लेकिन वो सुदर ना चाहती थी वो यह गुनाह का रस्ता चोड़ रही थी अचानक उसने सुदर ने का फैसला क्यों कर लिया वज़ा से उसकी मौत हो गए उसकी मौत से काया को बहुत सदमा पहुचा उसने सोचा कि यह वो यह सब छोड़ देगी उसने इन सब लड़कियों को भी का था कि यह काम छोड़ दो है ना लेकिन जब इन लोगों ने उसकी बात माने से इंकार कर दिया सर पार डाला नहीं सर यह चूट भाला है चूट तो तुम बोल रही हो सुरूबे क्यूब में जो चिप चिपा हुआ था उसे पाने के लिए नर्स बनाकर हॉस्पिनल में तुम ले ही भीजा था ना वो चिप हमने अच्छी तरस से देख लिये समझे अब तभी तुम्हारे काले कार्णामों के बारे में पता चल चुगा था अब तेरा यह बंब कभी नहीं भूटेगा मौत का खेल खेली का बोट चौक है ना तुम्हें? बलो अब कानून तुम्हें मौत की सजा देगा और शायद तुम तीनों को की अब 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 अब